यहाँ से ज़िंदगी की शुरुआत हुई है। ये वो घर है जिस घर में मैं, मेरे पिताजी, मेरी माताजी और मेरी छोटी सिस्टर, हम चार लोग रहा करते थे। मेरी माताजी जो हैं, मेरी मॉम जो हैं, वो ठीक पास में ही वहाँ पर एक स्कूल था, मॉडर्न एकेडमी, उस स्कूल में पढ़ाया करती थी, टीचर थी वहाँ पर। और मेरे पिताजी हायर सेकेंडरी स्कूल डोडा में एक क्लर्क के तौर पर काम कर रहे थे। यहाँ से ज़िंदगी की शुरुआत हुई। एक डेढ़ मरले के अंदर ये दो मंजिला इमारत, जिसके ग्राउंड फ्लोर में एक बड़ा सा कमरा और किचन हुआ करता था, उसी बड़े से कमरे में किचन हुआ करती थी। उस किचन के साथ में एक छोटा सा कमरा हुआ करता था जिसमें मेरी नानी रहा करती थी, जाली लगी हुई थी उसके बाहर से। और इसकी दूसरी तरफ भी एक छोटा सा कमरा था, वो कमरा अक्सर मेरे चाचा मरहूम ज़हूर अहमद, जिनकी वफ़ात हुई, वो उस कमरे में रहा करते थे जब जब वो कभी यहाँ आया करते थे। या मेरे दूसरे चाचा, उनकी भी वफ़ात हो चुकी है, मशहूद हुसैन, वो आते थे तो वो वहाँ रहा करते थे। चूँकि मेरे पिताजी एक गरीब घर से थे, इसमें कोई शक नहीं, ज़मीन थी, जायदाद थी, सब कुछ था। मगर आप जानते हैं कि जब आप गांव से शहर की तरफ निकलते हैं तो आप गरीब ही कहलाते हैं इन शहरों में। बड़े लोग होते हैं शहरों में और लोगों की तबीयत अलग होती है, लोगों के जीने का अंदाज़, उनके जीने का तरीका बिल्कुल अलग होता है। तो इस दो मंजिला इमारत से हमने अपनी ज़िंदगी की शुरुआत की, एक डेढ़ मरले का ये मकान। और इसके इस ऊपर वाले फ्लोर में जिस कमरे के ऊपर आप देख रहे हैं कि ताला लगा हुआ है, इसी कमरे के अंदर मैं, मेरी छोटी सिस्टर, मेरे माताजी और पिताजी रहा करते थे। और मुझे आज भी याद है कि मैं और मेरी छोटी सिस्टर शरारती बहुत थे, कुछ ना कुछ शरारत हम दोनों करते रहते थे। आ, मेरी छोटी सिस्टर जो इस समय लेक्चर, सीनियर लेक्चरर हैं पॉलिटिकल साइंस सब्जेक्ट में, स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में, मुझे आज भी याद है उन्हें कई बार मुझे उसकी वजह, उस वजह से मार भी पड़ जाती थी। हम कोई शैतानी करते तो बाद में जब पिताजी आकर पूछते कि भाई कहाँ है जुनैद, तो वो बता देती थी कि वो कहाँ छुपा हुआ है, किस जगह है, तो वो सब चीज़ें हुआ करती थी। अब इस दो मंजिला इमारत को देख रहा था तो आप तक पहुँचाने का मकसद क्या? आप तक पहुँचाने का मकसद सिर्फ ये कि आपको ये पता चले कि ये जो मकान है, इस मकान को भी मेरे पिताजी को एक वक्त में छोड़ना पड़ा और हमने एक और मकान डोडा में बनाया। बड़ी मेहनत के साथ, बड़ा खून पसीना मेरे पिताजी ने अपना उस मकान में लगाया और उसके बाद दूसरा मकान तैयार किया, वहाँ पर हम लोग रह रहे थे। फिर उसके बाद मेरे पिताजी को शौक़ बस सिर्फ इतना कि मेरे बच्चे पढ़ने चाहिए, ज़िंदगी में आगे बढ़ने चाहिए और ज़िंदगी में आगे कुछ करने चाहिए। उसके बाद मेरे पिताजी ने उस वाली प्रॉपर्टी को भी बेच दिया और उसके बाद हम लोगों की किराए की ज़िंदगी शुरू हुई। पहले कश्मीर में रहे, उसके बाद हम लोग जम्मू में, एक जगह से दूसरी जगह किराए पर, दूसरी जगह से तीसरी जगह किराए पर, तो एक लंबी चौड़ी यूँ समझ लीजिए बीस बाईस साल की स्ट्रगल। और उस बीस बाईस साल की स्ट्रगल में हम लोगों ने किराए के मकानों के अलावा और कुछ देखा नहीं।
और इस किराए की ज़िंदगी में हर तरह की तकलीफ़, हर तरह की परेशानी भी हम लोगों ने झेली। और उसके बाद जब मेरे पिताजी इस दुनिया से चले गए तो शायद मुझे लगता है कि बहुत कम लोग दुनिया में ऐसे होंगे जो जब दुनिया से जाने का वक्त उनका आता है, उनके हाथ में कुछ भी नहीं होता। यानी ना मेरे पिताजी के पास कोई मकान, कोई बड़ी बिल्डिंग, कोई तीन मंजिला या चार मंजिला इमारत, ना कोई बहुत बड़ा बिजनेस, ना कोई बहुत बड़ा कारोबार। और दौलत के नाम पर अगर मेरे पिताजी के पास कभी भी कुछ था, और आज भी जिस जिसको वो दौलत कहा करते थे, वो ये कहते थे कि अगर आपके पास इल्म है, आपके पास नॉलेज है, इससे बड़ी ताकत कोई भी नहीं। ये नॉलेज, ये ताकत जो है आपको बहुत दूर पहुंचाएगी। तो आज चूंकि अचानक जहन में एक बात आई कि और ये घर की तस्वीरें सामने आई, मुझे लगा कि आप लोगों के साथ अपने आलीशान मकान की तस्वीरें ज़रूर शेयर करनी चाहिए। एक छोटा सा मकान हमारा इसके अलावा और कलिहांड में है, उसकी वीडियो भी अगर आप देखेंगे वो सोशल मीडिया के ऊपर मौजूद होगी। मिसमार हो गया, गिर गया, वो मिट्टी का मकान था और उस मिट्टी के मकान में हम लोग रहा करते थे। बड़ी मोहब्बत और बहुत प्यार उस उन मिट्टी के मकानों में। आप जानते हैं मिट्टी के मकानों में रहने वाले जो लोग होते हैं उनके दिल, उनके पास सिवाय मोहब्बत और प्यार के और कोई चीज़ नहीं होती। आ, वो भी आपने देखी है। तो यही वो विरासत है, यही वो दौलत है जिस विरासत और जिस दौलत को लेकर हम लोग जम्मू शहर में आए। और उसके बाद जम्मू शहर ने जो मोहब्बत और जो प्यार दिया, जो खुलूस दिया और जिस तरीके से शहर के लोगों ने अपने बीच में जगह दी, उसके लिए मुझे लगता है कि मैं जितनी जितना भी शुक्रिया शहर के लोगों का करूं उतना कम है। आज मैं अपने शहर से, अपने घर से हज़ारों किलोमीटर की दूरी पर हूँ, लेकिन यहाँ पर भी उस मिट्टी की मोहब्बत, उस इलाके की, पक्का डंगा हो, काली जन्नी हो, गांधीनगर हो, त्रिकुटा नगर हो, कोई भी जगह हो, इन इलाकों की मिठास और इन इलाकों की मोहब्बत और उसके बाद इन यहाँ के लोगों का जो प्यार है वो हर वक्त, हर घड़ी, हर मिनट याद आता है। यकीन मानिएगा कोई सेकंड ऐसा नहीं गुजरता जब ऐसा नहीं लगता कि ये मैं मिस कर रहा हूँ उस शहर को, मैं मिस कर रहा हूँ उस शहर की खूबसूरती को, उस शहर के प्यार को, उस शहर की मोहब्बत को। इस विदेश की धरती पर आपको सब कुछ मिलता है, मगर इस विदेश की धरती पर बहुत कम लोग मिलते हैं कि आप उनके पास से गुजर जाते हैं और वो ये कहते हैं कि जनाब आइए दो मिनट बैठते हैं, कोई नींबू पानी ही पी लीजिए, कोई बांटा ही पी लीजिए, कोई चाय का कप पी लीजिए हमारे साथ। तो इसे अचानक मैं महसूस कर रहा था, तो मुझे लगा कि मैं आपके साथ ज़रूर इस फीलिंग को शेयर करूं और आपको ये बताऊं कि मेरे अंदर जो ये जज्बा है गरीब गुर्बत को लेकर, कमज़ोरी को लेकर, मायूसी को लेकर, मजबूरी को लेकर कि मतलब मैं मजबूर और और परेशान लोगों को नहीं देख सकता हूँ, उसकी वजह ये है कि गुर्बत, कमज़ोरी, बेबसी, ये सब चीज़ें हमने अपने जैसे जैसे हम लोग ग्रो किए वैसे वैसे हम लोगों ने ये एक्सपीरियंस करी है। हमने देखा है बेबसी क्या चीज़ है। इसलिए जब मैं नौजवानों को देखता हूँ और नौजवान मुझसे कभी बार कई बार नाराज़ भी होते हैं, गुस्सा भी होते हैं, जब मैं देखता हूँ आप लोगों को, आपकी फ्रस्ट्रेशंस को देखता हूँ, आपकी परेशानियों को देखता हूँ, तो यकीन मानिए मैं ख़ुद को आपकी जगह रख कर देखता हूँ। इसीलिए बड़े जज्बे के साथ मैं आपकी बात करता हूँ, बड़े जज्बे के साथ मैं चाहता हूँ कि आप लोग जो है मेहनत करें, आप लोग पढ़ें, आगे बढ़ें और आप मुस्तकबिल बने Jammu Kashmir का। गुर्बत इंसान को बहुत कुछ ऐसा करवाती है जो इंसान करना नहीं चाहता है। जब मुझे ये Straight Line को खड़ा करना था, यकीन मानिए कितनी जगहें ऐसी थी जहां हाथ फैलाने पड़े, जहां गुजारिश करनी पड़ी लोगों से कि आप थोड़ी सी हमारी मदद कर दीजिए ताकि हम इस प्लेटफॉर्म को खड़ा कर सकें। और बड़ा बड़ी अजीब सी बात है, बहुत सारे लोग, कुछ लोगों से जब मैं बात करता हूं तो वो इसे भी एक चर्चा का विषय, इसे भी एक डिबेट का हिस्सा बनाना चाहते हैं, ये सोचे समझे बगैर कि मैं किसी लाले का बेटा नहीं हूं, मैं किसी बड़े नवाबजादे का बेटा नहीं था जो जम्मू शहर में आया और उसके बाद मैं अपना कोई मीडिया हाउस या कोई अपना छोटा सा मीडिया का प्लेटफॉर्म खड़ा कर सकता था। ये तो मुमकिन नहीं ना था। ये तो मुमकिन जम्मू शहर के लोगों ने किया और जम्मू शहर के उन लोगों ने किया जिन्होंने Straight Line पर यकीन किया, जिन्होंने मुझ पर, मेरी टीम पर, पल्लवी सरीन पर और हम सब लोगों पर यकीन किया और जो लोग हमारे साथ चले, तभी जाकर ये मुमकिन हुआ। तो इन हम्बल ओरिजिन से जो इंसान अपनी ज़िंदगी की शुरुआत करता है, उस इंसान को हमेशा ये मालूम होता है कि अगर कभी भी किसी भी वक्त ज़िंदगी में वो, वो मौका आए, वो लम्हा आए जहां तुम्हें वापस मेटाडोर में चलना पड़े, जहां तुम्हें वापस पैदल सड़क पे चलना पड़े, तो उसे ना कोई फिक्र होती है, ना कोई परेशानी होती है। उसे किसी भी चीज़ को छोड़ने में लम्हा भर नहीं लगता। वो इसीलिए वो वो जज्बा बेसिकली इसीलिए है क्योंकि हम इस मिट्टी से निकल कर आए हैं। Straight Line ने पिछले पाँच सालों में गवर्नमेंट की एडवर्टीजमेंट नहीं ली। Straight Line ने पिछले पाँच सालों में कोई प्राइवेट एडवर्टीजमेंट नहीं ली। Straight Line ने पिछले पाँच सालों में किसी भी किस्म का कोई कोलैबोरेशन नहीं किया और ना ही किसी जगह किसी जिस तरीके से लोग करते हैं आजकल कि जनाब आइए आपकी पेड प्रमोशन कर देते हैं। पिछले दिनों एक नया मेडिकल सेंटर जम्मू में खुला, उस नए मेडिकल सेंटर को लेकर भी चर्चा हुई कि जनाब कितने पैसे आपने दिए, कितने पैसे उन्होंने लिए। ये सब चीज़ें आपको यकीन नहीं आ रहा होगा, पर यह हकीकत है कि Straight Line जो है हमने अपने मेहनत, अपने खून पसीने, अपना खून पसीना इसमें लगाया और इस इंस्टीट्यूशन को खड़ा किया है।
इसीलिए मैंने कहा कि बहुत सारे वो लोग जो लोग अलग-अलग तरह की धारणाएं और अलग-अलग तरह के विचार रखते हैं, मुझे आज लगा कि मैं अपने घर की तस्वीर आपको ज़रूर दिखाऊं और आपको ये बताऊं कि मुझे इस, मैं इस घर से मेरी शुरुआत हुई है, यहाँ से मैंने अपनी ज़िंदगी का पहला सबक पढ़ा है, यहाँ मैंने ए बी सी डी यहाँ पढ़ा है, अलिफ बे पे ते टे से यहाँ मैंने सीखा है, आ ई उ यहाँ मैंने सीखा है, यहीं से मेरी शुरुआत हुई है। तो यहाँ से जब मेरी शुरुआत हुई है तो इस तरीके से शुरुआत हुई है कि आज भी मैं अपने आप को कोई खलीफा नहीं मानता, आज भी मैं अपने आप को कोई अफलातून नहीं मानता। मेरी वीडियोस में आप कतई किसी वीडियो में नहीं देखेंगे कि मैं किसी जर्नलिस्ट को लेके, किसी पत्रकार को लेके बकवास करूं, उल्टी सीधी बातें करूं, उल्टे सीधे अल्फाज का इस्तेमाल करूं। हालांकि मैं, और मैं मालिक हूं अपने ऑर्गेनाइजेशन का, मैं Straight Line का मालिक हूं, मैं किसी का मुलाजिम नहीं हूं। मैं मुलाजिमों की मानसिकता और उनकी मेंटालिटी देखकर हैरान होता हूं कि जिन शब्दों का वो प्रयोग करते हैं वो साफ तौर पर यह दर्शाता है कि आप पत्रकार तो बन गए हैं, लेकिन आज भी आपको बात करने की तमीज़ नहीं है, आज भी आपको नहीं पता कि क्या बात करनी है और क्या बात नहीं करनी है। और ख्याल रखना चाहिए बात करते वक्त भी, इसलिए भी ख्याल रखना चाहिए बात करते वक्त क्योंकि वक्त का कोई पता नहीं। आप जम्मू शहर में दाएं बाएं घूमे, बहुत बड़े बड़े तूफान जम्मू शहर में आए, आसमान पर पहुंचे, लेकिन उसके बाद जब आसमान से वापस जमीन पर आए तो दोस्त तलाश करना उनके लिए मुश्किल हो गया। इसलिए इंसान जब आसमान छू रहा हो हमेशा ज़मीन की तरफ नज़र रखिए, और जब आप पत्रकारिता कर रहे हों तो अपने शब्दों का चयन करते वक्त इस बात का ख्याल रखें कि आप हैं कौन, आप आए कहाँ से थे और आपकी असली हकीकत क्या है। मैं आज तक नहीं भूलता, न कभी ज़िंदगी में भूलूंगा कि मैं कलिहान से आए हुए एक सादा आदमी का बेटा हूं, जिस सादे आदमी ने क्लर्क के तौर पर अपनी पूरी ज़िंदगी एजुकेशन डिपार्टमेंट को दी, और जिस सादे आदमी ने हमको हर वक्त हर लम्हा एक ही बात सिखाई कि सब कुछ करना ज़िंदगी में, जो मेहनत बेइंतहा करना ज़िंदगी में, मगर लोगों के दिल तोड़ने का काम मत करना। कोई लफ्ज़ तुम्हारे मुंह से ऐसा न निकले जिस लफ्ज़ से किसी इंसान के एहसासात और जज्बात मजरूह हो। तो ये सबक हमने अपने पिताजी से पढ़ा है। हम आज भी उतने ही गरीब हैं जितने गरीब तब थे, हम आज भी उतने ही कमज़ोर हैं जितने कमज़ोर तब थे, कोई फ़र्क हमारे स्टेटस में नहीं पड़ा है। तो अगर ये सब कुछ मुमकिन हुआ है, ये सब कुछ इसलिए मुमकिन हुआ है क्योंकि हमें आज भी इस बात का ख्याल है कि कभी भी किसी भी वक्त आपको पलट कर वहीं जाना है जहां से आपकी शुरुआत हुई है। तो जब पलटना शुरू करें तो परेशानी ना हो। इसीलिए खुद को हम्बल रखते हैं, इसीलिए हर एक की बात सुनते हैं, इसीलिए जहां गलती करते हैं वहां माफ़ी मांगने में एक लम्हा भर भी देरी नहीं करते।